हाय स्टूडेंट्स, आज हम एक क्वेश्चन करते हैं जो कि NTSE के रिगार्डिंग और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, Tricky Question है। अक्सर स्टूडेंट्स के कंफ्यूज रहते हैं कि उसको किस तरीके से अटेम्प्ट किया जाए। काफ़ी Tricky Question है। क्वेश्चन है हमारे पास में square root of triple nine into thousand into one thousand one into one thousand two plus one and is equals to what. तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि अगर किसी भी नंबर्स के ऊपर स्क्वायर रूट लगा हुआ है तो इट मीन्स अंदर वाला जो टर्म होगा वो परफेक्ट स्क्वायर आपका जरूर बनेगा। तो परफेक्ट स्क्वायर बनाने की हमें कोशिश करनी है कि कौन से नंबर का परफेक्ट स्क्वायर बनेगा। तो ट्राई करते हैं। सबसे पहला टास्क, लेट थाउजेंड वन को सब्सटीट्यूट कर लेंगे। Let one thousand is equals to x. So remaining terms triple nine can be written as, so triple nine को हम लिखेंगे x माइनस वन, वन थाउजेंड आपका x हो रहा है। नेक्स्ट टर्म आएगा x प्लस वन और उससे आगे वाला जो टर्म आएगा वो x plus two and plus one. अब अगला टास्क, इनकी प्रोडक्ट में से कौन-कौन सा पेयर हमें लेना है वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। पेयर हम इस तरीके से चूज करेंगे, मिडल के दोनों पेयर लूंगा और एक्सट्रीम वाले दोनों पेयर्स की मैं प्रोडक्ट कर दूंगा। यहाँ पे क्यों करेंगे वो इस स्टेप में देखिए। एक्सट्रीम जब प्रोडक्ट की पेयर्स की जब हम प्रोडक्ट करेंगे तो वो बनेगा आपका x square plus x minus two, और मिडल जब दोनों पेयर्स की प्रोडक्ट हम करेंगे तो ये आ रहा है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स आ गया एंड प्लस वन। अब देखो पेयर हमने इस तरीके से इसलिए चूज किए कि एक्स स्क्वायर और एक्स वाला टर्म इसमें और इस वाले पेयर में कॉमन आना चाहिए। क्लियर? अब देखिए नेक्स्ट स्टेप, इस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स की मल्टीप्लिकेशन इस फैक्टर के साथ में करना है, माइनस इसकी प्रोडक्ट इसके साथ करेंगे तो माइनस का two times x square plus x plus one आ गया। अब आपके सामने देखिए a square plus b square minus two a b, it means it became x square plus x minus one and its whole square. अब स्क्वायर से स्क्वायर रूट आपका कैंसिल हो गया, बचा क्या x square plus x minus one. But अब एक्स का वैल्यू हमने स्टार्ट में क्या रखा है वन थाउजेंड, तो ये बना वन थाउजेंड का स्क्वायर प्लस थाउजेंड माइनस वन, और फाइनली जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आया क्या माइनस वन, और रिजल्ट हमें मिला triple nine triple zero one. ये आपका फाइनल आंसर होगा। तो कितना Tricky Question है, इस तरीके से क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है।